Hello friend, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sarkari Babu में। फ्रेंड, Rrc Group D exam के रिगार्डिंग में कुछ चीज़ें ट्रेंडिंग हो रही हैं, जिसमें CET एक टॉपिक है, एक NRA है। CET और NRA क्या चीज़ है जिससे कैंडिडेट काफ़ी परेशान हो रहे हैं, उनको कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि ये CET और NRA की वजह से क्या होने वाला है, क्या होगा एग्ज़ाम डेट, किस वजह से एग्ज़ाम डेट नहीं आ रही है, क्या ये सच में CET से एग्ज़ाम होने वाला है। तो जो मैं आपको यहाँ पे एक क्लियर चीज़ बता दूँ कि जो कैंडिडेट Rrc Group D की तैयारी कर रहे हैं CBT की, वो लोग अपनी अच्छे से तैयारी करते रहें, जैसे तैयारी कर रहे हैं वैसे ही करते रहें। NRA के बारे में मैं बता देता हूं कि NRA national recruitment agency थी, जिसमें गवर्नमेंट ने ये कहा गया था कि अब से एक एजेंसी एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगी, जो भी गवर्नमेंट का एग्ज़ाम होगा वो अब से एक कंडक्ट करवाया जाएगा। जो भी वैकेंसी फ्यूचर में आती है, जैसे Rrc Group D का एग्ज़ाम TCS या NESIT लेने वाला है, तो इसकी एक एजेंसी थी जिसके रिगार्डिंग में ये बताया गया था। तो इन सारी एजेंसीज़ को कैंसिल करके 2020 में एक नोटिस निकाला गया था कि एक NRA जो एजेंसी होगी, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, यानी जो गवर्नमेंट की होगी, वही सारे एग्ज़ाम आपके कराने वाली है, चाहे वो रेलवे का हो, SSC का हो या बैंकिंग का हो। तो NRA ये है। CET ये था कि एक कॉमन एलिजिबल टेस्ट था, जिसके रिगार्डिंग में मैंने वीडियो बना दी थी प्रीवियस में, तो आप लोग वो जाके देख सकते हैं। तो CET कॉमन एलिजिबल टेस्ट था, जिसके बारे में ये कहा गया था कि एक कॉमन एलिजिबल टेस्ट होगा, उसके बाद में कैंडिडेट्स का भीड़ को कम करने के लिए ये लिया जाएगा और जिस जिस जो जो कैंडिडेट जो रिक्वायरमेंट बढ़ता है उसके हिसाब से उसका टेस्ट होने वाला है। तो CET और NRA का कोई भी इन्वॉल्वमेंट अभी फ़िलहाल Group D के एग्ज़ाम में नहीं है, क्योंकि Rrc Group D के लिए एग्ज़ाम कंडक्ट कंडक्टिंग एजेंसी के लिए टेंडर ऑलरेडी फिल किए जा चुके हैं। ये सारा प्रोसेस हो चुका है, किसी एक कंपनी को टेंडर मिल भी गया है। अभी पूरी तरी-, तरह से पूरी पक्की सोर्सेज नहीं है कि एग्ज़ाम TCS को, TCS को टेंडर मिला है या NESIT को टेंडर मिला है, तो यहाँ से एकदम कंफर्म नहीं है। बट NRA और CET का Rrc Group D में कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। जो कैंडिडेट जिस तरह तैयारी कर रहे हैं आप लोग करते रहें, किसी भी इस, इस तरह की खबरों में आने की आपको ज़रूरत नहीं है कि CET कराने वाला है इस वजह से डेट नहीं आ रही है, NRA कराने वाला है इस वजह से डेट नहीं आ रही है, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग जैसे तैयारी कर रहे हैं करते रहिए। Rrc Group D में इसका कोई भी इन्वॉल्वमेंट अभी फ़िलहाल नहीं है। जो भी रिक्वायरमेंट 2020 में, 2022 में आएगी या 2021 में आएगी उसमें CET लागू किया जाएगा, ना कि Rrc Group D के एग्ज़ाम में कोई भी CET या NRA की तरफ से कोई भी चीज़ें, चीज़ों का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो मैं आपसे फिर से कह रहा हूँ एक बार कि आप लोग जैसे तैयारी कर रहे हैं वैसे तैयारी करते रहिए, इन सारी चीज़ों से दूर रहिए। और कोई भी अगर कोई भी चीज़ यहाँ पे ट्रेंडिंग होती है तो मैं आपको बता दूंगा वीडियो के माध्यम से, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे जो कैंडिडेट भ्रमित हो रहे हैं उनको भ्रमित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप लोग हमेशा अपनी अच्छी तरह तैयारी करते रहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ।